How to fix Google Photos can't backup and sync problem. तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो कि मेरा अपना यहाँ पे Google Photos एप्लीकेशन के अंदर Backup जब भी मैं यहाँ पे करने का कोशिश करता हूँ, मुझे यहाँ पे प्रॉब्लम होता है कैंट Backup एंड सिंक। तो इस प्रॉब्लम को कैसे आप फिक्स कर सकते हैं, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। देखिए दोस्तों, इस प्रॉब्लम को फिक्स करने के लिए सबसे पहले तो आप अपना इंटरनेट कनेक्शन को एक बार चेक कर लीजिए। कभी-कभी इंटरनेट कनेक्शन यदि आपका बहुत स्लो है तब आपको प्रॉब्लम हो सकता है, या फिर आपका इंटरनेट कनेक्शन ऑफ होने के कारण से भी हो सकता है, ठीक है। ये तो रहा बेसिक बातें। और थर्ड आपको मेजर सेटिंग करना है, आपको जाना है अपने मोबाइल के सेटिंग्स पे और यहाँ पे एकदम नीचे आना है आपको और ऐप मैनेजमेंट में आपको जाना है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे आपको कुछ देर वेट कर लेना है। हो सकता है कि आपके मोबाइल में इंस्टॉल्ड ऐप्स के नाम से भी शो हो, ठीक है। तो बेसिकली आपको एप्लीकेशन पे ही आना है और यहाँ पे आपको ढूंढना है Google Photos. तो आपको Google Photos नहीं होके फ़ोटोज़ के नाम से शो होगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं अपना फ़ोटोज़ ढूंढ लेता हूँ, फ़ोटोज़ फ़ोटोज़ फ़ोटोज़। तो फ़ोटोज़ आ चुका है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे सबसे पहले तो इसे फोर्स स्टॉप कर देना है और स्टोरेज यूसेज में जाके क्लियर डाटा करके इसे क्लियर कर देना है। ये करने के बाद में बैक आना है आपको, डाटा यूसेज स्टेटस में जाके नेटवर्क परमिशन पे जाके WiFi and mobile data select करना है। उसके बाद में परमिशन पे जाके ये सारा परमिशन आपको अलाउ कर देना है। उसके बाद में दोस्तों अपना मोबाइल को एक बार रीस्टार्ट कर लीजिएगा और अपना Google Photos को खोलिए, आपका जो प्रॉब्लम था Backup का वो सॉल्व होकर रहेगा। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.